लगता है कि वोटिंग होगी या निर्विरोध होगा? और हेमंत जी कह रहे हैं ज़्यादा दम नहीं है, ये बात तो बस कल तक की है, पर्चा खारिज हो जाएगा, हम लोग ज़्यादा एक्साइट हो रहे हैं, ऐसा ही कह रहे हैं।
देखिए, महेश चंद्र शर्मा कानपुर के हैं। ये बताया जाता है कि ये भारतीय राजनीति में जैसे काका जोगिंदर सिंह धरती पकड़ हुआ करते थे कि कोनो चुनाव उनसे छूटता नहीं था, नामांकन जरूर करते थे भले लड़ पाए या नहीं। ये महेश चंद्र शर्मा भी उसी तरह के हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि UTTAR Pradesh की सियासत में इसमें शर्मा बड़े महत्वपूर्ण होते जा रहे हैं, चाहे बीजेपी में हो, चाहे चाहे निर्दलीय हो,
हम्म, हम्म। ये आपने बहुत ऊंची बात कही वीरेंद्र जी, बहुत ऊंची बात कही आपने जी।
शर्मा हर ओर छाए हुए हैं और शर्मा की चर्चा है बहरहाल।
हम्म,
लेकिन एक चीज ये जान लीजिए कि जब विधान परिषद का चुनाव होगा तो क्रॉस वोटिंग से कोई दल बचेगा नहीं, क्योंकि ये चुनावी साल है, सबको अपने अपने विधायक बचाने में लाले पड़ जाएंगे, तो कोई दल चाहता नहीं चुनाव कराना।
हम्म, हम्म।
अब अपना दल वाले अगर किसी को लेके आए हैं तो अपने को पराया होने में ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं। कल निश्चित ही जब स्क्रूटनी होगी तो कुछ चीज़ें सामने आएंगी। विधान परिषद बैकडोर से राजनीति में एंट्री का एक दरवाजा माना जाता है। जो कब्र में पैर लटकाए हैं वो भी जाना चाहते हैं। अरे भाई, नौजवान बुद्धिमान उच्च सदन में वो लोग जाते थे जो सक्रिय राजनीति में हो और जो वैचारिक राजनीति में हो, जो देश के निर्माण में लगे। लेकिन तमाम तरह के राजनीति का रोग ऐसा है कि पद पाने की खातिर अस्पताल से उठ के चले आएंगे नामांकन करने। क-,
मैं नहीं जानता वीरेंद्र जी आप किसके लिए ये बात कह रहे हैं, लेकिन आप बोलें प्लीज।
नहीं, लेक-, लेकिन आज कई और नाम, आज महेश चंद्र शर्मा के साथ साथ चौधरी बीरेंद्र सिंह का भी एक नाम है जिसको भाजपा ने टिकट नहीं दिया, उनका टिकट काट दिया। वो सपा से धोखा देके भाजपा में गए थे, दल बदल करके एमएलसी थे, मुलायम सिंह यादव ने उनको बनाया था, अब बीजेपी ने उनको बाहर करा, वो गुर्जर समाज के हैं।
हम्म, हाँ, हाँ। गुजर बिरादरी के रहे हैं वो सर। ओके,
दूसरा, आज बहुत सारा मीडिया में बात चल रही है कि कायस्थ समाज को बीजेपी ने सम्मान नहीं दिया, बीजेपी ने कायस्थ का कोई प्रत्याशी विधान परिषद में नहीं दिया। इससे पहले भी राज्यसभा में भी नहीं हुआ था और लखनऊ में बीजेपी के असंतुष्ट नेताओं ने पोस्टर लगा दिए थे। लेकिन अब चूंकि कहीं ना कहीं बाहर से ऊपर से आने वाले आदेशों का समायोजन,
आपके पास सूचना क्या है वीरेंद्र जी कि पर्चा वैलिड होगा, दस विधायकों के दस्तखत प्रस्तावक के तौर पर होंगे उसमें, या फिर ये सिर्फ पर्चा दाखिल करने के लिए पर्चा दाखिल किया गया है?
देखिए जानकारी यही है कि स्क्रूटनी में महेश चंद्र शर्मा का पर्चा खारिज हो सकता है और ये चुनाव निर्विरोध होना तय है। लेकिन हमारे यहाँ ब्रजेश जी समस्या ये है कि अगर हमारे घर में आग लगी है तो हमको उतना दुख नहीं होगा अगर पड़ोसी घर में भी बराबर आग लग जाए, उसका भी सब जल जाए, तो हमें संतोष हो जाएगा कि भाई बगल बगल वाले भी तो जल गए, कोई हम अकेले थोड़ी जले हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये UTTAR Pradesh की राजनीति में चिढ़ाने का और परेशान करने का जो काम है वो होता है।
ओके, तो आज कौन किसको चिढ़ाया?
नहीं, राज्यसभा के चुनाव में प्रकाश बजाज ने खूब परेशान किया और मायावती उन्नीस विधायक पर ही राज्यसभा चुनवा ले गई थी, तब कहाँ चली गई थी सबकी कहानी।
हम्म।
तो आज महेश चंद्र शर्मा को इसीलिए लाया गया कि समाजवादी पार्टी को परेशान किया जाए।
हम्म।
अब ये लड़ा पाएंगे कि नहीं लड़ा पाएंगे कल के बाद तय होगा। इक्कीस तारीख तक नाम वापसी की जा सकती है, लेकिन कल जब पर्चा जांच हो जाएगा और उसमें कमी रहेगी तो खारिज हो जाएगा।
हम्म। ओके।
अब हमारे यहाँ समस्या यह है भाई कि राजनीति हो, सियासत हो, मोहब्बत हो, जीतता वही है जो फरेबी होता है। तो फरेब और बैकडोर से एंट्री, इन दोनों बड़ी समानता है।
हम्म।
भारतीय राजनीति में उच्च सदन इसलिए बनाए गए थे कि यहाँ वैचारिक लोग आएंगे, चारित्रिक लोग आएंगे, कला संस्कृति विज्ञान के लोग आएंगे। यहाँ पर देखिए कैसे कैसे लोग जा रहे हैं। लेकिन ब्रजेश जी एक बात कहूँगा कि हीरो वाजपेयी जी बैठे हैं, इनकी जो पार्टी है, इनके पार्टी के नेता बड़े साहित्यकार भी होते हैं और रोमांटिक भी बहुत होते हैं।
हम्म। हम्म।
इनके पार्टी के एक नेता ने एक दिन Facebook पे लिखा कि रोमा Facebook पे शायरी लिखी थी रोमांटिक कि ये जो तेरी जुल्फे हैं रोशम रेशम की डोर जैसी हैं।
हम्म।
तो कहीं से उनकी पत्नी ने पढ़ लिया, तो उन्होंने पूछा ये बताओ ये जो Facebook पे शायरी वायरी उल्टा सीधा करते रहते हो ये किसके लिए कर रहे हो? तो नेताजी ने कहा भाई ये मैं तो पगली तुम्हारे लिए ये सब लिखता हूँ, तुम कहें जो है परेशान हो रही हो।
हम्म।
तो पत्नी ने कहा कि अच्छा हमारे लिए लिखते हो, और यही रेशम की डोर जब दाल में निकल आती है तो चिल्लाने क्यों लगते हो फिर? तो ये सब आनंद के साथ राजनीति करने वाले लोग हैं।
जी जी।
जहां मौका मिलेगा वहां मायावती को जितवा देंगे, जहां पर जानेंगे कि अखिलेश ने दो कैंडिडेट खड़ा कर दिया वहां कदम पीछे खींच लिया। लेकिन UTTAR Pradesh की सियासत में अरविंद कुमार शर्मा का आगमन UTTAR Pradesh में भारतीय जनता पार्टी की राजनीति में भूचाल मचाए हुए है।
और कहा जाए विस्फोटक स्थिति में आ गया है और आज नहीं तो कल, अभी इसका परिणाम आना और शेष है।
वीरेंद्र जी, ऐसा कह के आप तनाव फैला रहे हैं।
नहीं, ऐसा लोग कहते हैं कि उनका सीधा कनेक्शन है, अब लोग समझें कहाँ तक है।
हम्म हम्म
लेकिन शर्मा जी ने निश्चित ही यूपी की राजनीति में सबको चौंकाया है।
ओके।
अब बीजेपी को अभी देखना है, शपथ ग्रहण की भी बात आ रही है बहुत जल्दी, तो बहुत सारी चीजें एक हफ्ते दस दिन में सामने आएंगी।
जी वीरेंद्र जी।
वैसे मतदान 28 तारीख को है विधान परिषद का, लेकिन इसकी नौबत दिखाई नहीं पड़ रही है। एक साहित्यकार ने लिखा है
जी
कि राजनीति का जो गुणा भाग होता है उसको कैसे समझो और आम आदमी के लिए उसका क्या मायने है वो समझिए कि फलसफा समझो ना असरारे सियासत समझो, और जिंदगी सिर्फ हकीकत है हकीकत समझो, और जाने किस दिन हो जाए हवाएं भी नीलाम यहाँ, आज तो सांस ले रहे हो तो गनीमत समझो।
वाह, बहुत बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका अपने शानदार इनपुट के लिए। जूही सिंह जी के पास चलते हैं, समाजवादी पार्टी की प्रवक्ता हैं। जूही सिंह जी, मैं आपसे समझना चाहता हूं और फिर मैं उसी फैक्ट पे आता हूं कि देखिए, कांग्रेस आपको कह रही है कि हम सपोर्ट कर देंगे और एसबीएसपी से आपने बात नहीं की है, ये आपके न्योते का वेट कर रहे हैं, तो भी आपके पास सिर्फ नौ ही तो हो रहे हैं, बाकी कहां से लाइएगा छह एमएलए?
अब ब्रजेश जी, हम सब आपका सम्मान करते हैं, लेकिन अब यहाँ अगर बता दें कि हमारा किससे संपर्क है, कौन हमको सपोर्ट कर रहा है, तो रणनीति में कहीं ना कहीं कमी हो जाएगी। इसलिए मैं बहुत कॉन्फिडेंस से कहती हूँ कि हमारे वरिष्ठ बुद्धिजीवी और सदर में जाने लायक नेता वहाँ खड़े हैं और दोनों जीतेंगे।
नहीं, नंबर बताने और मेरे सम्मान के बीच में क्या कनेक्शन है?
बाकी भारतीय जनता
आपको नंबर बताना चाहिए।
इसलिए कि रण <laughs> नहीं ब्रजेश जी, आपसे कोई गलत नहीं बोल सकता, इसलिए मैं कहूंगी कि रणनीति है, सबकी बात हो रही है और ये आम चुनाव के लिए एक संदेश है। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हम चुनाव लड़ेंगे क्योंकि वो मुद्दों की राजनीति नहीं करती है, UTTAR Pradesh में विकास नहीं हुआ है, बहुत सारी एक एकजुट होने की भी मुद्दे हैं विपक्ष के लिए। तो मुझे लगता है कि जो भारतीय जनता पार्टी के साथ इस चुनाव में खड़ा होगा, इसका मतलब है कि आम चुनाव में भी 2022 के वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की मदद कर रहा है या उसकी बी टीम बनकर काम कर रहा है। तो ये तो हर पार्टी का एक चेहरा ही खुल जाएगा जनता के सामने।
क्या आप कॉन्फिडेंट हैं?
इसलिए ये चुनाव महत्वपूर्ण है और इसीलिए चुनाव हम जीतेंगे।
जी, क्या आप कॉन्फिडेंट हैं कि आपके पास चौंसठ एमएलए का सपोर्ट हासिल है, 64, जबकि ऑफिशियली आपके पास सिर्फ 49 है?
मैं कॉन्फिडेंट हूँ ब्रजेश जी। ब्रजेश जी, हम हर हालत में जीतेंगे और जीत को परिभाषित भी करेंगे। बाकी भारतीय जनता पार्टी जाने कि किसको शपथ दिलाना है, कैसे, क्यों कुछ हुआ या क्यों उनके कैंडिडेट कैसे अनाउंस हुए, ये उनका मसला है। हम अपनी जीत के लिए कॉन्फिडेंट हैं।
ओके, हीरो वाजपेयी, अभी आपने जूही सिंह जी को सुना, ये कह रहे हैं इनके पास पर्याप्त विधायक हैं और चुनाव वोटिंग होगा तो ये जीत लेंगी।
जी। नहीं तो देखिए, जूही सिंह अपनी पार्टी की रणनीति जानती होंगी और वो जो बार बार कह रही हैं कि रणनीति है और जो लोग अभी काम करेंगे वो आगे साथ जाएंगे। मुझे लगता है दो पार्टियां, बसपा और कांग्रेस, दोनों में दो युवाओं का साथ था, बुआ भतीजे का साथ था, वो तो इस प्रदेश की जनता ने कई बार चकनाचूर किया है। साथ चलने को लेकर की तो बात है नहीं, कभी हाथी ने साइकिल कुचल दी और कभी हाथ ने साइकिल का हैंडल उखाड़ दिया। ये लगातार जनता देखती आई है दो चुनावों से, तो मुझे नहीं लगता है साथ चलेंगे। मुझे लगता है ये अवसरवादिता का चुनाव है और अवसरवादी गठबंधन की जो बार बार बात करती है, इसीलिए वो आपको बताने में हिचकती हैं कि हम जिनके साथ नहीं है समर्थन भी उनका जुटा रहे हैं। यही है, हम हम सात सात नहीं है, हम सात आठ हैं, ये बात उनकी बातों से पता लग रही है।
हम्म। तो ये जो इंडिपेंडेंट,
तो आपको UTTAR Pradesh का नियंत्रण करने के लिए बाहर से लोग लाने पड़ रहे हैं, एमएलसी बनाकर। अपने उप मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री किसी पर विश्वास नहीं है। गलियारे में बहुत सारी चर्चाएं हैं और इतना बता दूं कि उत्तर प्रदेश <laughs> जी जी।
देखिए, कम से कम हमने कम से कम हमने जो ब्रोकर थे उनको नहीं बनाया। अपने इतिहास को झांक कर देखिए, हमने आप जो जो एमएलसी और जो आपने राज्यसभा भेजे हैं उनकी काबिलियत और तमाम चीजें देख लीजिए, उसके बाद बात करिए जूही जी।
कम से कम, ए भाई साहब, भाई साहब जरा चुप रहिए। आप जनता के चुने हुए लोगों को नौकर कहते हैं। ये ये देखिए, ये भाषा और मानसिकता देखिए कि जनता के चुने हुए लोगों को आपने नौकर कह दिया।
पहले अपने दामन पे दाग देख लीजिए, तब एक पत्थर उछालिए। लोग कहते हैं जिनके शीशे के मकान होते हैं वो दूसरे में पत्थर नहीं उछाला करते।
वाह वाह, क्या मानसिकता है।
पहले आप देख लीजिए कि किसको है।
और इसीलिए UTTAR Pradesh की जनता अब आपको रवाना करने वाली है।
हमने जिसको भी बनाया है वो बहुत काबिल आदमी है, जिसका भी आप नाम लेना चाहती हो बहुत काबिल व्यक्ति है और पढ़ लिख कर परीक्षा में पास हुए थे।
इसीलिए आपका काबिल आदमी है। इस हम क्यों लेंगे भाई, हम क्यों लेंगे?
आज भारतीय जनता पार्टी ने अगर उनको उच्च सदन में भेजा है तो कार्य करने के लिए भेजा है।
UTTAR Pradesh अब खुद नाम लेगा। UTTAR Pradesh गूंजेगा कि ऐसी निकम्मी पार्टी नहीं है, ऐसे निकम्मे विधायक हैं जिसके एक विधायक आपको मिलता नहीं है जो लॉ एंड ऑर्डर संभाल सके।
हमने ऐसे तमाम लोग नहीं जो अखिलेश के यहाँ पिछले दरवाजे से लोगों को लेकर आते थे, कुछ पैसा जुटाते थे, ऐसे लोगों को मानवर्धन नहीं किया हमने।
इसलिए आप ढूंढते हैं कि कोई व्यक्ति जिसका जन्म हुआ है UTTAR Pradesh में वो आए और आपको दिशा दिखाए। तो ये आपकी मानसिक बैंक्रप्सी है, हमारी नहीं है। और जनता के चुने हुए नुमाइंदों को नौकर मत कहा करिए सर, थोड़ा सा इज्जत दीजिए, थोड़ा सा इज्जत दीजिए, थोड़ा सा सम्मान करिए, जनादेश का सम्मान करिए।
सौभाग्य इतनी बड़ी पार्टी का कि हम उसमें भी सबके बाद भी अच्छे व्यक्ति को छांटते हैं कि वो चलाए, और मुझे लगता है इससे आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए। हमने कभी आपके यहाँ के लोगों को बहुत इंगित नहीं किया, पर आप देखिए शीशे के मकान आपके, अगर हमने एक पत्थर प्यार से भी उछाला तो चकनाचूर हो जाएगा आपका शीश महल।
अहंकार, घमंड नहीं नहीं मुझे नहीं हो रही सर। UTTAR Pradesh ने बहुत बहुत सारे लोगों को जमीन पर उतार दिया है। UTTAR Pradesh का एडमिनिस्ट्रेशन संभालना आपके बस की बात नहीं है। अभी ए बी सी डी सीखिए और अभी अपने विधायकों को सम्मान दीजिए।
तो अरे भाई, जनता जनार्दन है।
जनता से चुनाव लड़े हैं वे लोग।